मेरे लाख समझाने के बावजूद एक बहन ने कमेंट किया है कि एंटीरियर लो लाइंग प्लासेंटा है, बॉय है या girl. Usually I don't reply these types of messages, but एक भाई या बहन वहाँ कमेंट्स में कॉन्फिडेंस से बता रहे हैं कि एंटीरियर और पोस्टीरियर से पता नहीं चलता है, ओके प्लासेंटा राइट लेफ्ट से पता चलता है। और इन्हीं सब बातों की वजह से मैंने काफ़ी सारी वीडियोस के अपने कमेंट्स डिसेबल किए हुए हैं। कोई मुझे बता दे कि मैं इन लोगों को किस तरह से समझाऊं, वीडियोस में भी कह कह के थक चुकी हूँ। एनीवेज, हम बढ़ते हैं अपने बाकी क्वेश्चंस की तरफ। अपनी रीसेंट ईद व्लॉग की वीडियो में मैंने बताया था कि हरीम को बहुत सारे गर्मी दाने निकल आए हैं, बट मैंने वहाँ ये नहीं डिस्कस किया था कि मैं इसके लिए क्या यूज़ कर रही हूँ। मेरी एक बहन ने कमेंट किया है कि हम तो इंग्लिश प्रिकली हीट क्रीम लगाते हैं बच्चों को तो सुकून से सोते हैं, पाउडर तो डॉक्टर मना करते हैं कि बच्चों को नहीं लगाएं। तो मेरी बहन, मैंने उस वीडियो में ये नहीं कहा कि मैं क्रीम लगाती हूँ या पाउडर लगाती हूँ हरीम के। पाउडर तो मैं वैसे भी बच्चों के यूज़ बहुत ही कम करती हूँ, ना होने के बराबर। और जहाँ तक गर्मी दानों के पाउडर की बात है तो वो बच्चों के बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि मेरे अपने ही रिलेटिव्स में एक बच्ची की डेथ हो गई थी पाउडर लगाने की वजह से। बट उन्होंने भी थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट होके उस प्रिकली हीट पाउडर में पानी मिला के उसका पेस्ट बना के बच्ची के लगा दिया था, जिसकी वजह से बच्ची की डेथ हो गई थी। तो जब से तो नहीं, उससे पहले से ही मैं अपने बच्चों के पाउडर लगाती ही नहीं हूँ किसी किस्म का। नेक्स्ट क्वेश्चन है मरियम मुग़ल का। ये पहला कमेंट है जिसमें मुझे नाम क्लियर समझ में आ रहा है। ये तो काफ़ी सारे लोग लाइव स्ट्रीम में कह रहे होते हैं कि हमारा नाम ले लें, और नाम जो है वो A B C D one two three four ये होते हैं। एनीवेज, मरियम कह रही हैं कि नाइन मंथ किस वीक से स्टार्ट होता है। क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, लेकिन इसका आंसर काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। सिंपल वे में कहूँ तो thirty three to thirty six week के दरमियान में अगर आपकी डिलीवरी हो जाती है, it means you was in nine month. बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ultrasound में वीक्स कुछ और दिखा रहे होते हैं और जो हमारी कैलकुलेटेड एल एम पी और ई डी डी होती है वो डिफरेंट होती है। यूजुअली डॉक्टर आपको ultrasound की बेस पर आपकी ड्यू डेट बताती है, लेकिन समटाइम्स ultrasound में भी वीक्स आगे पीछे नज़र आते हैं। मेरे साथ भी ऐसा बहुत बार हुआ है, ultrasound में कोई और वीक है, डॉक्टर कुछ और बता रही है और मैं अपनी एल एम पी से कुछ और मेजर कर रही हूँ।
इसको और सिंपल वे में मैं इस तरह से बता सकती हूँ कि थ्री ट्राइमेस्टर होते हैं, one two three. First trimester में तीन महीने होते हैं, वन टू थ्री। दूसरे ट्राइमेस्टर में तीन महीने होते हैं, फोर फाइव सिक्स। तीसरे ट्राइमेस्टर में भी तीन महीने होते हैं, सेवन एट नाइन। एक महीना होता है फोर वीक्स का, तो इसी तरह दूसरा महीना भी फोर वीक्स का और तीसरा महीना भी फोर वीक्स का। तो टोटल हमारा पहला ट्राइमेस्टर बन जाता है ट्वेल्व वीक्स का। इसी तरह दूसरा ट्राइमेस्टर भी ट्वेल्व वीक्स का, तीसरा ट्राइमेस्टर भी ट्वेल्व वीक्स का। तो ये बन जाते हैं टोटल दो दो चार दो छः और ये थर्टी सिक्स वीक्स। तो इस रूल से अगर हम देखें तो थर्टी सिक्स वीक आपका नाइन मंथ कहलाएगा, यानी कि थर्टी सिक्स वीक्स में आपका नाइन मंथ कंप्लीट हो जाएगा। बट ऐसा होता नहीं है, फोर्टी वीक्स डॉक्टर्स कहते हैं, वो इस तरह से कहते हैं, या वो प्रेगनेंसी में फोर्टी वीक्स इस तरह से ऐड किए जाते हैं कि हर ट्राइमेस्टर में एक एक वीक और ऐड किया जाता है। जैसे कि ये फोर वीक्स हैं, यहाँ पे फोर हैं, यहाँ पे फोर हैं, यहाँ पे प्लस वन वीक कर दिया जाता है, यानी कि यहाँ प्लस वन। इसी तरह यहाँ पे भी प्लस वन और यहाँ पे भी प्लस वन, तो थ्री वीक्स और ऐड हो गए हैं हमारे पास। तो ये टोटल हो जाएगा thirty six plus three thirty nine weeks. तो ये बड़ा कंफ्यूजिंग सिस्टम है, इसमें इतनी डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आप इतना समझ लें कि थर्टी सिक्स वीक्स आपके हो गए हैं, अब आपकी कभी भी डिलीवरी हो सकती है। और ये भी डिपेंड करता है कि ये थर्टी सिक्स वीक्स आपके ultrasound से आ रहे हैं या आपकी एल एम पी से आ रहे हैं। अगर तो ये ultrasound से आ रहे हैं तो मे बी आपके पास और टाइम हो, लेकिन अगर आपकी खुद की कैलकुलेशन से आ रहे हैं तो हो सकता है उसमें भी आपने आगे पीछे कुछ वीक्स कर दिए हों। मुझे लग रहा है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है, बट जिसको समझ में आ जाए वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन किया है तबस्सुम हारून ने, ये कहती हैं कि हरीम की मीनिंग क्या है। हरीम की मीनिंग हुर्मत वाली है। इस पे मैंने बहुत ही खूबसूरत सी एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की हुई है जिसमें मैंने हरीम का नेम रिवील किया था बहुत ही खूबसूरत अंदाज में। उस वीडियो का थंबनेल मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ, अगर ये वीडियो देखनी है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी। बहुत मेहनत से बनाई थी, ज़रूर देखिएगा। अच्छा, अभी मैं ये वीडियो काफ़ी अरसे बाद दोबारा देख रही थी तो मुझे इसके कमेंट्स में एक मेरी पुरानी सब्सक्राइबर का कमेंट नज़र आया जो मुझे शुरू दिन से फॉलो करती हैं और हर वीडियो में, हर कम्युनिटी पे, हर स्टोरी पे वो मुझे मैसेज करती थी, लेकिन आजकल वो पता नहीं कहाँ है। रबीका, अगर आप सुन रही हैं तो मिस कर रही हूँ मैं आपको। आपके मैसेजेस अब मुझे रिसीव नहीं होते हैं, I don't know क्यों। इसके अलावा मेरी और भी बहुत सारी सब्सक्राइबर्स बहनें हैं जो मुझे बिल्कुल पहले दिन से फॉलो कर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बहन ने किया है, वो कहती हैं कि मेरा सिक्स मंथ कंप्लीट हो गया है पर मेरी बॉडी ऐसे है जैसे थ्री मंथ हो, अभी मुझे बहुत टेंशन रहती है। जब मैं वी बैक स्टोरीज़ पढ़ती थी और देखती थी ना, तो तब मुझे एहसास हुआ और पता चला कि कुछ लेडीज़ ऐसी भी हैं जिनका नाइन मंथ होता था और बेबी बम्प होता ही नहीं था और बेबी उनका नॉर्मल डिलीवर होता था। सो, अभी तो सिक्स मंथ है, काफ़ी टाइम है, बेबी बम्प आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज़ हो जाएगा, इतनी टेंशन लेने की बात नहीं है। बस हेल्दी डाइट लें, हेल्दी लाइफ स्टाइल अपनाएं। मेरी मेरे चैनल पर प्रेगनेंसी में जो मेरी डाइट थी उससे रिलेटेड वीडियो मौजूद है, चाहें तो उसको भी आप फॉलो कर सकती हैं। सिंपल हेल्दी लाइफ स्टाइल आपको अपनाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है कि आपने प्रेगनेंसी के बाद वेट लॉस कैसे किया। मैंने वेट लॉस करने के लिए कोई ख़ास ड्रिंक नहीं ली, कोई ख़ास एक्सरसाइज नहीं की, कोई ख़ास ऐसी डाइट नहीं ली कि जिसकी वजह से मैं वेट लॉस करूं। बस मैंने डिलीवरीज़ के बाद रिकवर होते ही फ़ौरन ही घर के काम करना शुरू कर दिए थे, तो मुझे कभी भी वेट कम करने की ज़रूरत पेश ही नहीं आई। नेक्स्ट क्वेश्चन हरीम की डाइट से रिलेटेड है कि सेवन मंथ के सीरियल बताएं। तो हाँ, मैंने हरीम की मंथ वाइज सारी फीडिंग रूटीन शेयर की है, बट सेवन मंथ की पूरी रूटीन मैंने एक ही वीडियो में शेयर नहीं की है, डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस मैंने बनाई हैं। अब तो हरीम माशाल्लाह एट मंथ की हो गई है, लेकिन मैंने उसको सेवन मंथ में वही सब खिलाया है जो उसको सिक्स मंथ में खिलाती आ रही थी। होममेड चावल का दलिया जो मैंने बनाया था, सेमोलाइना, सूजी का हलवा, इसके अलावा मैश केला। इसके अलावा रिसेंट वीडियो में मैंने बताया था कि हरीम ने चाय पराठा खाना भी माशाल्लाह स्टार्ट कर दिया है। इसी तरह से जो घर का खाना भी बना होता है वो भी उसको थोड़ा सा ग्राइंड करके देते हैं रोटी के साथ, तो वो खा लेती है माशाल्लाह से। बाकी इंशाल्लाह डिटेल वीडियो में जल्दी अपलोड कर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रॉब्लम मैंने भी फेस की है। क्वेश्चन ये है कि बेबी टू मंथ का है और टोटली मदर फीड पर है, तो अगर वो चार दिन स्टूल पास ना करे तो क्या ये नॉर्मल होता है? तो ये कंडीशन मेरे दो बच्चों के साथ हुई है। लास्ट टाइम जो मेरे बेटे के साथ जब हुई थी वो दो महीने का था शायद, तो वो एक एक हफ्ते तक स्टूल पास नहीं करता था। तो मैंने डॉक्टर को जब दिखाया था तो चाइल्ड स्पेशलिस्ट ने मुझे यही कहा था और मैंने भी यही रिसर्च किया था कि अगर बच्चा टोटली मदर फीड पर है और वो स्टूल पास नहीं करता है एक हफ्ते तक, ये तो बिल्कुल नॉर्मल बात है ये। हाँ, अगर बच्चे को कॉन्स्टिपेशन हो गया है, वो तकलीफ़ की वजह से रोता रहता है, तो फिर आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए, वो कॉलिक ड्रॉप्स वगैरह लिख देंगे। लेकिन मैंने बच्चों को पेट के मसले से बचाने के लिए हमेशा अजवाइन वाला दूध दिया है। एक चम्मच दूध में एक चुटकी अजवाइन डालेंगे या कुछ दाने अजवाइन डाल के उस चमचे को फ्लेम पे रख के बॉयल होने देंगे। जब एक दो बॉयल्स आ जाएंगे then फिर वो दूध ठंडा करके छान के वो मैं ड्रॉपर से बच्चों को पिला देती थी। एक चमचा मुश्किल से वो बनता था। सुबह शाम मैं एक एक चमचा पिला देती थी। जब देखती थी कि बेबी बिल्कुल सही स्टूल पास कर रहा है तो then फिर मैं इसको छोड़ देती थी। और इस रेमेडी का कोई भी नुकसान नहीं है। मैंने अपने चारों बच्चों के साथ ये रेमेडी की है और मेरी अम्मी भी करती आ रही थी। और ज़्यादातर मैं ये रेमेडी सर्दियों में फ़ॉलो करती थी, जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। अक्सर दो तीन महीने के बच्चे को ठंड वगैरह भी लग जाती है, तो उसके लिए भी बहुत मौजू है ये रेमेडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैम गंदम क्या होता है? तो ये I think जो मैंने फोर टू फाइव मंथ वाली डाइट रूटीन शेयर की थी हरीम की, उसमें गंदम का दलिया दिखाया था, तो उसको सामने रखे इन्होंने क्वेश्चन किया है। तो गंदम असल में समझ ले जो आप रोटी खाती है ना रोज़ाना अपने घर में, वो गंदम की ही पिसी हुई होती है। तो गंदम के दलिए की अहमियत बच्चे के लिए रोटी की तरह ही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अस्मा ने किया है बांग्लादेश से कि आपकी कितनी नॉर्मल डिलीवरी हुई है। I have first C section delivery and then three normal deliveries. Next comment है अपना डेली रूटीन शेयर कीजिए। इसका जवाब आपको मेरी फेक ईद ब्लॉग वाली वीडियो में मिल जाएगा कि मैं रूटीन शेयर क्यों नहीं कर पाती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है ज़ैनब का, आप ही क्या हरीम को टीट्स आ गए हैं? नहीं, अभी तक तो नहीं आए हैं, जैसे ही टीट्स आएंगे तो मैं अपडेट कर दूंगी। हरीम की तो एक एक चीज़ आप लोग के साथ मैंने शेयर की है, टीट्स पे भी वीडियो बनाऊंगी इंशाल्लाह। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कितने स्पून कितने मिल्क में देना चाहिए। इस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी मदर्स को कन्फ्यूजन रही है, शुरू में मुझे भी बहुत कन्फ्यूजन रहती थी और इस टॉपिक पर बहुत डिटेल में मेरे चैनल पर वीडियो आएगी इंशाल्लाह। अगर एक लाइन में मैं इसका जवाब दूं तो एक औंस पानी में एक स्कूप लेवल का मिल्क का डालना होता है। क्वेश्चंस अभी भी बहुत सारे हैं, वीडियो के पार्ट्स बना के ही मैं आप लोगों को आंसर देने की कोशिश कर रही हूँ। इसके अलावा लाइव स्ट्रीम में भी आप लोग क्वेश्चंस कर सकते हैं। जिनके क्वेश्चंस शामिल नहीं हुए हैं वो उदास ना हो, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी फिर आप लोग बोर हो जाते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।